वित्त मंत्री दिया कुमारी ने कल राज्य का पूर्ण बजट पेश किया, जिसकी मिली जुली प्रतिक्रिया देखने को मिली। कल भी जनता दरबार ने आपको महिलाओं की, उद्यमियों की और समाज के उन धड़ों की राय से रूबरू करवाया था कि उनकी नज़रों में ये बजट कैसा है और आने वाले समय में राजस्थान की और यहाँ की जनता के लिए कितना फायदेमंद हो सकता है। इसी कड़ी में आज जनता दरबार पहुंचा शिव सेना शिंदे गुट के राजस्थान के वरिष्ठ उपराज्य प्रमुख ललित सक्सेना और उनकी टीम के पास और जाना उनसे कि उनके नज़रिए में ये बजट कैसा है और इसके क्या कुछ दूरगामी परिणाम हो सकते हैं। आइए आपको भी सुनाते हैं ये खास बातचीत।
क्यों? राजस्थान की महिला वित्त मंत्री ने आज भजनलाल सरकार का पूर्ण बजट पेश किया है। कई प्रतिक्रियाएं उस बजट पर आई हैं। हमारे साथ में शिवसेना के उपराज्य प्रमुख ललित सक्सेना और उनकी टीम के साथ ही मौजूद हैं। बात करेंगे कि उनके हिसाब से बजट कैसा है। ललित जी, आपके हिसाब से बजट कैसा है? सबसे पहले कुछ प्रमुख बातें इस बजट की जो आपको लगी।
बजट बहुत ही सराहनीय बजट दिया कुमारी जी द्वारा पेश किया गया है। इस बजट की हम प्रशंसा करते हैं और उम्मीद करते हैं कि जो उन्होंने हिंदुत्व के लिए जो बजट आज पास किया है, मंदिरों के लिए जो पैसा दिया है, वो उससे कई गुना ज़्यादा देती हैं और जितने भी पौराणिक स्थल हैं राजस्थान के, उनके जीर्णोद्धार के लिए भी वो पैसा देती हैं और जितने भी मंदिर हैं राजस्थान के जिनमें पूजा पाठ नहीं हो पा रही है, कई प्राचीनतम मंदिर हैं जिनमें लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं, वहां तक पहुंचने के लिए सरकार को रोड बनानी चाहिए, वहां तक पानी की व्यवस्थाएं सरकार को करनी चाहिए, वहां आम जन को पहुंचने के लिए सभी सुविधाएं, ताकि हमारे पौराणिक काल के जो मंदिर हैं उनके बारे में राजस्थान का और राजस्थान के साथ ही संपूर्ण भारतवर्ष का हर हिंदू उन मंदिरों तक पहुंच सके, ऐसी उन्हें कोई व्यवस्था भी इस बजट में करनी चाहिए।
ललित जी, शिव सेना शिंदे गुट से आप आते हैं, भगवा रंग का आपने कुर्ता पहना हुआ है और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि इस बजट का भी भगवाकरण किया गया है।
देखिए, भगवाकरण करना कोई गलत बात नहीं है और भगवाकरण अगर कांग्रेस सरकार इस्लामीकरण कर सकती है तो भारतीय जनता पार्टी को भगवाकरण करने पे हमें गर्व है कि उन्होंने राजस्थान में पहली बार इतना सराहनीय हिंदुत्व के लिए जो बजट पास किया है वो बहुत ही सराहनीय बजट है।
और आपने मंदिरों की बात करी तो मंदिरों में कम से कम 600 से 700 मंदिर इस बजट में कहा गया है कि उनका जीर्णोद्धार किया जाएगा, तमाम जो सुविधाएं वहाँ पर नहीं है वो दी जाएंगी और न सिर्फ जयपुर और इसके आसपास के बल्कि पूरे राजस्थान भर के जो मंदिर है, जो प्रमुख मंदिर है, वहाँ पर कई जगह रोपवे बनाए जाएंगे, कई और सारी चीज़ें की जाएंगी। ये तो रही मंदिरों की बात। अब बाकी जो बुनियादी चीज़ें हैं जैसे शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सुरक्षा, उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, शिक्षा के लिए उन्होंने बहुत ही बेहतरीन बजट प्रस्ताव किया है। बच्चों को टैबलेट की सुविधाएं उपलब्ध कराना राजस्थान में, यह एक सराहनीय पहल है और होना भी चाहिए।
रही बात बेरोजगारी और युवाओं के लिए, मैं चाहता हूं कि युवाओं के लिए इनको एक विशेष प्रायोजन लेना चाहिए था और जितने भी जो युवा साथी हैं हमारे, उनके जो वो एग्ज़ाम देने के लिए अपनी फ़ीस जमा कराते हैं, अपनी एक साल की ट्यूशन फीस जमा कराते हैं, उस फीस के साथ अगर उनका कोई पेपर लीक होता है तो उन्हें उक्त पेपर लीक होने पर उन्हें मुआवजे की सुविधा होनी चाहिए, या फिर उस जो उन्होंने पेपर की फीस जमा की है युवाओं ने, वह अगली किसी परीक्षा या एग्जामिनेशन में उनको एडजस्ट करना चाहिए।
जी। और इस बजट की अगर हम बात करें ललित जी, तो इस बजट को 10 में से कितने नंबर देना चाहेंगे?
10 में से अगर 11 मिलते सकते हैं तो मैं 11 देना चाहूँगा।
ये थे ललित सक्सेना जी। हमारे साथ एक और शख्स यहाँ पर मौजूद हैं, अमित जी, उनसे भी हम बात करेंगे। अमित जी, इस बजट को सुनकर देखकर पहली प्रतिक्रिया क्या आती है?
नहीं, this is wonderful. और एक्चुअली क्या है कि जो मातृशक्ति है उसका एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन दिया जी ने किया है। ऊपर सीतारमन जी बैठी हैं मातृशक्ति के रूप में, और हमारा सौभाग्य है कि दिया जी एज ए मातृशक्ति, क्योंकि जो बजट का जो प्रमुख रूप निकल के आता है कि इन्होंने बच्चों के राजा की तो प्रजा बच्चे के रूप में, अगर आप देखें तो स्पोर्ट्स में भी पूरा ध्यान दिया गया है।
जी।
कितनी बड़ी बात है, बच्चों को अच्छा वातावरण मिले तो हरियाणा और राजस्थान पे बात की गई, 4000 करोड़ का बजट सर। और स्वास्थ्य और माँ जैसी योजना जिसका वर्ण दिया गया माँ, तो एक संवेदनशील सरकार ही ये बात सोच सकती है।
जी।
हर विधानसभा क्षेत्र में आंगनबाड़ी केंद्र खोले जाएंगे, बच्चों को 3 टाइम दूध दिया जाएगा 3 दिन। This is a wonderful, मतलब संवेदनशीलता इसको कहते हैं।
जी।
और दूसरी बात की रोजगार का सृजन, तो आप देखिए डॉक्टरों की कितनी भर्ती होगी, पुलिसकर्मियों की भर्ती होगी, this is wonderful. Plus वो स्किल डेवलपमेंट पे फोकस किया है, क्योंकि जब तक आप समृद्धि पे नहीं जाएंगे जब तक आपके पास स्किल नहीं होगी, तो स्किल डेवलपमेंट पे ध्यान देना। तो जो अप्रोच है वो बहुत ही सार्वभौमिक है और सर्वस्वीकार है।
एक कोई ऐसी चीज जो आपको लगता है कि इस बजट में होनी चाहिए या आगे आने वाले बजट में हो?
सर मेरा जो सबसे लास्ट में एक चीज आती है किसी भी घर की, हर समृद्धि के बाद, वो है सुरक्षा। तो इस बजट में पुलिस को थोड़ा बजट देना चाहिए था कि हमारी जो पुलिस है राजस्थान की वो इस लेवल पे हाईटेक हो जाए कि हम स्कॉटलैंड पुलिस या अमेरिकन पुलिस से कम्पीट कर सकें, जहां पे मुझे कमी लगी।
जी।
और वो ज़रूरी है क्योंकि जो इंडिया में अभी सबसे सॉफ्ट टारगेट स्टेट है for the criminals and the drug mafia, वो राजस्थान है। आज एक वरिष्ठ पेपर में न्यूज़ भी है कि now the Rajasthan become the hub of drugs, क्योंकि पूना, महाराष्ट्र और तेलंगाना ने उस चीज़ को वहाँ से खदेड़ दिया है। तो पुलिस को थोड़ा सा हमको गृह मंत्रालय को थोड़ा बजट सैंक्शन करना चाहिए था कि हमारा एक एक कर्मी इतना हाईटेक हो कि हम क्राइम को किसी भी लेवल का कंट्रोल कर सकें। ये मुझे कमी लगी। और थोड़ा सीनियर सिटीजन्स को उनके अधिकारों को लेके, उनकी सुविधाओं को लेके थोड़ा और विचार करना चाहिए। तो बाकी ओवरऑल मातृशक्ति बजट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
कितने नंबर आप देंगे?
सर 10 में 10।
10 मिनट।
ये थे हमारे साथ ललित सक्सेना जी, शिवसेना के शिंदे गुट के उपराज्य प्रमुख और उनकी टीम के सदस्य अमित सक्सेना जी। दोनों का ही कहना है कि बजट ओवरऑल बहुत अच्छा है, लेकिन जिस प्रकार से ललित जी ने कहा कि एक बच्चा जो राजस्थान आता है, जयपुर आता है या शिक्षा नगरी कोटा जाता है, वो 1 साल तक 2 साल तक पढ़ाई करता है, ट्यूशन फीस देता है, हॉस्टल की फीस देता है, ऐसे में अगर पेपर लीक हो जाता है तो हर उस बच्चे को पर्याप्त मुआवजा मिले, ये इस बजट में या आगे आने वाले बजट में इस प्रकार का कोई प्रावधान हो। अमित जी का साफ तौर पर कहना है कि बजट सही है, एक माँ का एक स्वरूप देखा गया है, माँ जिस प्रकार से अपने बच्चों की सेवा करती है वो इस बजट में देखा गया है। लेकिन सबसे पहली और ज़रूरी चीज़ किसी भी परिवार की, किसी भी आम नागरिक की होती है सुरक्षा, और सुरक्षा के लिए राजस्थान में पुलिस है। पुलिस को बुनियादी रूप से और ज़्यादा सशक्त और हम कह सकते हैं हाईटेक बनाने की ज़रूरत है, जो कि इस बजट में होनी चाहिए थी, वो नहीं हुई। आगे आने वाले बजट में हो तो और भी अच्छा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।